वास्तविक जीवन से संबंधित सवाल real life problems इस वीडियो में हम देखेंगे कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में गणित का कैसे प्रयोग किया जा सकता है। आप करीम भाई को तो पहचानते ही होंगे। इन्होंने छह महीने पहले दाल और गेहूँ अपने खेत में बोए थे। तीन महीने पहले दाल की फ़सल तो काट ली गई थी। अब देखो खेत में गेहूँ की फ़सल कैसे लहलहा रही है।
बिन मौसम बरसात और कीड़ों से बचने के लिए करीम जल्दी से फसल काट के बेचना चाहता है।
इसके लिए वह पंद्रह मजदूरों को भाड़े पर ले आते हैं। सबने मिलकर आज एक एकड़ की फ़सल काट ली है। तो बच्चों, पाँच एकड़ की फ़सल कितने दिनों में कट जाएगी? बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका हिसाब लगा सकते हैं। एक एकड़ की फ़सल अगर एक दिन में काटी जाए तो पाँच एकड़ की फ़सल को काटने में हमें पाँच दिन का समय लगेगा। देखो, पाँच दिन में सबने मिलकर फ़सल काट ली है। आज करीम भाई फिर से अपनी फ़सल बेचने बाज़ार आए हैं। दुकान में उनकी फ़सल को तोला जा रहा है। दुकानदार ने उन्हें एक लाख तिरपन हज़ार रुपए दिए हैं। करीम भाई बहुत खुश हैं। अगर एक किलो गेहूँ बेचने की कीमत सत्रह रुपए है तो क्या आप बता सकते हैं कि करीम भाई ने कितने किलो गेहूँ बेचे? बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका हिसाब लगा सकते हैं। अगर सत्रह रुपए से एक किलो गेहूँ खरीद सकते हैं तो एक लाख तिरपन हज़ार रुपए से कितना गेहूँ खरीदा गया? हम्म इसके लिए हम विभाजन के संचालन का प्रयोग करेंगे। एक लाख तिरपन हज़ार को सत्रह से विभाजित कर हमें मिले नौ हज़ार। घर आकर करीम भाई हिसाब करने बैठे हैं। वह देखना चाहते हैं कि उन्हें कितना मुनाफा हुआ। जैसा कि आप जानते हैं, करीम भाई ने 250 किलो गेहूँ के बीज खरीदे थे। 50 किलो गेहूँ के बीज का दाम था 1100 रुपये। तो 250 किलो गेहूँ के बीज का दाम हुआ हम्म 50 गुना पाँच है 250 तो 1100 गुना पाँच हुआ बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका हिसाब लगा सकते हैं। हम 1100 को पाँच बार जोड़ भी सकते हैं। इस तरह, या 1100 गुणा पाँच भी कर सकते हैं इस तरह। देखो बच्चों, गणित के दोनों संचालन से उत्तर एक समान ही आया है, पाँच हजार पाँच सौ। आपको जो संचालन आसान लगे उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। करीम भाई ने गेहूं के बीज पर पाँच हजार पाँच सौ रुपये खर्च किए। करीम भाई ने हर मजदूर को पाँच सौ रुपये एक दिन के काम के लिए दिए। तो कुल मिलाकर पाँच दिन की मेहनत के लिए करीम भाई ने उन्हें कितने पैसे दिए? बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका हिसाब लगा सकते हैं। एक मजदूर को एक दिन की मजदूरी मिली पाँच सौ रुपये, तो पाँच दिन के लिए उसको मिले पाँच सौ गुणा पाँच, यानी के दो हज़ार पाँच सौ। कुल पंद्रह लोग थे, इसलिए हम दो हज़ार पाँच सौ गुणा पंद्रह करेंगे। इसका उत्तर है सैंतीस हज़ार पाँच सौ। करीम भाई ने सभी मजदूरों को कुल मिलाकर सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये दिए। चलिए अब हम हिसाब करके करीम भाई का मुनाफा निकालते हैं। बच्चों, आप वीडियो को रोककर इसका हिसाब लगा सकते हैं। गेहूं के बीज पर खर्च हुआ था पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये। मजदूरों की मजदूरी हुई सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये। दोनों को जमा करके हमें मिले तैंतालीस हज़ार रुपये। गेहूं बेचने पर करीम को मिले थे एक लाख तिरपन हज़ार रुपये। अब हम एक लाख तिरपन हज़ार से तैंतालीस हज़ार घटा दें तो हमें मिलता है एक लाख दस हज़ार। अरे वाह, करीम भाई को एक लाख दस हज़ार रुपये का मुनाफा हुआ। करीम भाई बहुत खुश हैं क्योंकि दो तरह की फसल उगाकर उनकी ज़मीन और भी उपजाऊ हो गई है। साथ ही दोनों फसल बेच के उससे जो मुनाफा हुआ उससे वह एक और गाय खरीद सकते हैं और बाकी के पैसे वह बैंक में रखने की सोच रहे हैं। आज हमने गणित में किए जाने वाले विभिन्न संचालनों का प्रयोग करना सीखा।